burger एक ऐसी स्ट्रीट फ़ूड है जो बहुत प्रचलित है, जो बच्चे बड़े सबको पसंद आती है। यह burger हमारे किचन में आराम से मिलने वाली सामग्रियों से तैयार होगा। तो चलिए बनाते हैं मज़ेदार burger. इसके लिए हमें बॉयल आलू, प्याज, धनिया पत्ता और बन चाहिए। सबसे पहले आलू को मैश कर लेंगे। इस तरह मैंने सारे आलू को मैश कर लिया है। अब इसमें कटे हुए प्याज डालेंगे। मैंने प्याज दो तरह से काटा है छोटे छोटे कटे प्याज को डालें। अब इसमें दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च, स्वाद के अनुसार नमक और इसे थोड़ा चटपटा बनाने के लिए Chat masala डालें। थोड़ी सी काली मिर्च डालें और ढेर सारा धनिया पत्ता और इसे अच्छी तरह मिला देंगे। अगर आपको धनिया पत्ता नहीं पसंद है तो आप धनिया पत्ता को स्किप भी कर सकते हैं। आलू से इस तरह बॉल बनाते हुए हम एक टिक्की बना लेंगे। इसे इस तरह गोल गोल करें और हाथों से दबाते हुए टिक्की बना लें। इस तरह मैंने सारी टिक्की तैयार कर ली है। एक तवे को गैस पर रखें, उस पर घी या बटर डालें। मेरे पास घी है, इसलिए मैं घी डाल रही हूँ। जब घी हमारी मेल्ट हो जाए तो इस पर सारे टिक्की को डाल देंगे और इसे सिकने देंगे। जब ये अच्छी तरह सिक जाए तब इसे पलटे। इस तरह इस दोनों तरफ़ से इसे लाल कर ले। सारी टिक्की को अच्छी तरह सेक ले। नेक्स्ट प्रोसेस में burger bun को लेंगे, उसे बीच से इस तरह काट लेंगे। हमें बन को पूरा नहीं, आधा ही काटना है। इस तरह मैंने सारे बन को काट लिया। अब तवे पर गैस को रखेंगे और उसमें एक चम्मच घी डालें और सारे बन को सेक लेंगे। हमें हाई फ्लेम पर ही बन को सेक लेना है। अब हमें थोड़ा सा ऊपर भी घी लगा देना है और सारे बन को पलट लेंगे। दूसरी तरफ़ से भी हम इसे सेक लेंगे।
सारे बन हमारे सीख चुके हैं, गैस का फ्लेम बंद कर दे। बन में फिलिंग को भरते हैं। थोड़ी सी Moyeneas लेंगे, इसे बन के ऊपर स्प्रेड कर दें। अगर आपके पास चीज़ है तो चीज़ भी डाल सकते हैं। मेरे पास अभी Moyeneas है तो मैं केवल Moyeneas ही डाल रही हूँ। इससे भी टेस्ट अच्छा आएगा। उसके ऊपर गोल कटे हुए प्याज और गोल कटे हुए टमाटर डालें। मैं उसके ऊपर Tomato sauce डाल रही हूँ। Tomato sauce या टोमेटो केचप डाल सकते हैं। और एक और प्याज को डालें। आप सब्ज़ी आप अपने अनुसार डाल सकते हैं। टिक्की मेरी छोटी है, इसलिए मैं और एक डाल रही हूँ और फिलिंग को अच्छी तरह दबा दें। हमारा Homemade burger बनकर तैयार है। इसी तरह दूसरे बन में भी Moyeneas लगाएँगे और उसे भी आलू टिक्की और प्याज, टमाटर और खीरा भी डालकर फिलिंग भर सकते हैं। हमारा Homemade burger बनकर तैयार है। कम सामान से बना हुआ ये burger पर बहुत स्वादिष्ट और इसे बनाने की विधि भी बहुत आसान है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको और भी लाजवाब रेसिपी मिलती रहे। Thank you.